मेरा नाम दॉक्टर मनमोहन सिंग चोहान है मैं मानिपाल हॉस्पिटल गुर्गाओं में काडियो थराशिक व्यास्कुलर सरज्डी का हैड अब डेपार्टमेंट हो आज हम हार्ट डिजीज में स्ट्रेस के रोल के बारे में बात करेंगे जितने भी हमारे पास हार्ट अटाइक के साथ जो पेशिंट आते हैं उनमें जो पेशिंट तीस से चालिस साल के बीच में होते हैं उनमें 40% इन मरीजों में स्ट्रेस एक मेजर कॉज के तरह सामने आया है हार्ट अटाइक के लिए यह स्ट्रेस जीवन में बहुत जल्दी शुरू हो जाता है जब हम स्कूल में होते हैं तो स्कूल में हमें एक्जाम्स में अच्छे मार्ग्स का स्ट्रेस होता है कॉलेज में अच्छे कॉलेज में एंट्री हो एंट्रेंस में अच्छे मार्ग्स हैं अच्छे कॉलेज में उसका stress होता है और आगे चलके जब हमारी job लगती है तो हमें एक particular lifestyle को maintain करने का stress होता है जिसमें अच्छी गाड़ी, अच्छा कपड़ा, fine dining और अच्छा गर इन सब का stress रहता है workplace पे toxicity is a major cause of stress in many people one of the major cause of stress is to keep yourself relevant to your organization उसमें you have to try new things, different things, being innovative is in itself a major stress अब ये stress आपने और चीज़ें in social media में कई young influencers हैं जो बहुत अपना lavish lifestyle flaunt करते हैं जिसके विज़े से आपको महसूस होगा कि आप एक underachiever हो आप वो चीज उनकी तरह achieve नहीं कर पा रहे हो इस unhappiness के विज़े से भी body में stress होता है अब इस stress को आप relief करने के लिए आप क्या गरते हैं आप socialize करना start हो जाते हैं आप अपने friends के साथ बीच में work place के time में आप smoking शुरू करते हैं smoking फिर शाम के time alcohol ले ली alcohol अगर मान लीजे कोई आदमी alcohol लेता है दो घंटे के अंदर अगर चार पेक खदम कर रहे हैं तो अपने आप ही 70% chances heart attack के बढ़ जाते हैं और smoking तो सब लोग जानते ही हैं कि heart attack के लिए बहुत major risk factor है और यह सब हमने किया stress को relief करने के लिए लेकिन यह आपको heart attack के तरफ अपने हाप ही ले जा रहा है लेकिन stress के साथ बात यह है कि stress हमारी body में क्या-क्या changes लेके आता है कि stress के वज़े से cortisol नाम का hormone है वो release होता है और वो persistently आपका बढ़ा हुआ रहता है cortisol hormone normally fight or flight के लिए की situation में release होता है लेकिन stress के वज़े से यह पाया गया है कि persistent high level of cortisol आपका blood में रहता है और उसके वज़े से जो heart की नसों में जो नुकसान होता है क्योंकि oxidative damage वो cause करता है आपका जो intima है, layer है heart की, जो endothelium है that is always in a state of inflammation और steroid के वज़े से दिल की धड़कन बढ़ती है और BP भी बढ़ता है और यह दोनों चीज़ें, blood sugar भी बढ़ता है यह तीनों चीज़ें मिलके heart attack को उस patient में promote करते है इसके लिए हमें जो ध्यान देना है, हमें अपना lifestyle change करना है हमें अपने ले कम से कम एक घंटा दिन में निकालना चाहिए जिससे हम meditation कर सकते हैं, हम exercise कर सकते हैं और family के साथ जितना आप quality time spend कर सकते हो, वो जादा बहुत अच्छी चीज़ होती है और अपने आपको कभी भी underachiever महसूस ना करें और अपने आप जो भी आपके पास है, उसमें खुश रहने के कोशिश करें you can fight stress very easily and very efficiently thank you so much